नमस्ते जी, आओ कुंदन, कैसे हो, आपके बिजनस में डूबी हुई, तीन लाग की रकम लाया हो, ये देखिए, कौन से, अच्छा अच्छा वो, जी हाँ, वहरी गुड, वहरी गुड, कुंदन, मैं तो तुमारे एसानों से दपते ही जा रहा हूँ, पहले वो गुडाम में जले हुए माल की इंशुरेंस की रकम वसूल करवा दी, बाद में फैक्टरी में हर्ताल खतम करवा दी, और अब ये, ऐसा करो कुंदन, इसमें से अधा हिस्सा तुम रख लो, हिस्सा, मैं और आप से लो, ना सेड़ जी ना, लेकिन सेड़ जी, आप तो अच्छी तरह से जानते हैं कि, मैं और जया, अरे, कहो ना, इसमें शर्मानी की क्या बात है, कुंदन, मुझे मेरी अंधी लड़की के लिए तुम से अच्छे लड़का और कहां मिलेगा, शुक्रिया सेड़ जी, मगर, मगर, बेटा, जया बहुत जिद्धी लड़की है, वो अपने आपको अंधी नहीं समझते, किसी का सहारा नहीं लेना चाहती है, मगर, तुम खुद उससे बात कर लो तो, वाइ नौट? हलो जया, तुम्हारे साथ चलू, तुम्हारा जीवन साथी बनने का, कितना अर्मान है, तुम्हें हजारों बार कह मैंने, मेरी बाहों का सहारा लेने, चलो जया, जी नहीं, मैं खुछ चली जाओंगे, थैंकि, हुआ हु झाल नौटs बाहों का स現在 मैंने जार्मानी का सहारा ले जार्मेर हाम Strange हुआ है, कितना न preliminary जार्म吹ी एक बढमे जार्मानी साथी इतना, है जो जा जार्मानी अर्मानी का सहारा लेकितरे लोग grease जार्मानी का मैं। आपकार्ड श्रुक्त अब जो उपढने यह यह कार के मालिक आपके बंद करके चलते हैं तुम्हारी इतनी बड़ी छड़ी भी नेजर नहीं आई रही, अंदे कहीं के, ये लो, मैं तुम्हारी हिम्मत के दाद देता हूँ, तुम अपने आपको बे सहरा ना समझ रहे हैं, कमाले साब, इतना हुनिक बदी से अखेला छोड़ रहे हैं, चलिए भेहन जी, मैं छोड़ कर दो हाँ कर दो कर दो कर दो कर दो कि यह क्या कर दो राजश अब तुम्हें इस चड़ी के सहरी के भी जरुवत नहीं आ आ आ आ आ आवास किस तरफ से आती है इसका तुम्हें अंदाजा हो गया लेकिन मैं सड़क कैसे पालता हूंगी मैं तुम्हारे लिए फोल्डिंग छड़ी लेकर रहा हूं यह लो लेकिन इसे तुम सिर्फ उस वक्त इस्तमाल कर रहा है जिस वक्त तुम्हें सड़क पार करने हो ठीक है अब तो मुझे इसके भी ज़रूरत नहीं है तुम्हारे होते हैं यह सब चीजे मेरे लिए विका है तुम्हारे होते है कि अ.... कि हुआ टूररत वहा होते है कुम्हारे है जच्टवाइब छलाब कि तुम्हा ठाने है बाइब नहीं परिंग व्ल मंढ बाप betopनव नहीं मेरे रहा है काम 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 उरसी यहां ठन करकी शहता है काम के लगे फूर से काम मैं को यह है तरहेगा चलहट शाठ आने दे तिताक दिंटा तिताक नेड़ा साब रेड़ी हाँ हाँ या रेड़ी यह से टेक स्टार्ट एक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् जवानी है तो मारी बरे काम की बचा के जड़ा रखना मेरे नाम की जवानी है तो मारी बरे काम की बचा के जड़ा रखना मेरे नाम की हो हो मरी मर्के वर्पों के ये साइए आंकों में है नशाम मैं तो गिरा बचाना हाँ समाना है प्यार का सुमो दिल वालो कुशी मिले क्या है क्या गले से जड़ाएंगे हम इजाज तो हो तो पिके ज़रा जून लूँ अदाओ को तो मारी बोलो जून इजाज तो हो तो पिके ज़रा जून लूँ अदाओ को तो मारी बोलो जून ओ हो ओ हो शायद है समा कब नहाज हसके जाने वपाहा जल जला उड़ा नहाज जमान नहाज गरड़ा चुनो दिल वाज़ो पुशी मिने चाहे के लूँ गले से लगाएंगे हम या तटा है या पुलो का ये रूप है जीवन को कभी चाहो कभी रूप है या तटा है या पुलो का ये रूप है जीवन को कभी चाहो कभी रूप है जमान जब है हसके जिया जाएं ला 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 जमाता है प्यारगा सुनो दिल वाज़ो पुशी मिने चाहे के हम गले से लगाएंगे हम हाएंगे है हाएंगे हाएंग Hi. Hello Jaye हेलो बाजार गई दी जी कमाल है बाजार में पैदल आती जाती हो क्या तुम्हारे डैडी ने तुम्हें कोई गाड़ी नहीं थी बहुत कुछ देने की कोशिश की लेकिन राजश ने इंकार कर दिया क्यों राजश सिर्फ मुझे चाहता है मेरे डैडी के धन दौलत गाड़ी और बंगले नहीं और कुछ पुछना बाकी रह गया है तुमने मेरे हमदर्दी का बुरा मान लिए हमदर्दी सिर्फ मजबूरों से की जाती है और मैं मजबूर नहीं वरना राजश मुझे कभी अकेले घुमने फिरने की इजाज़त नहीं देती अब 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 आए आए चलो जया मैं तम्हें घर चोड़ देता हूं जी मेरा घर नेजदी के अब चलिजाने लेकिन जया मैं थैंक्यू जाओ गाड़ी में तुम्हारों को इंतजार करेंगे कि अब कि दार्लिंग यह किसे देख रहे हूं कि अपनी जिन्दिगी की सबसे बड़ी और आखरी भूल करोड़ पति सेट गोविंद्राम की इकलोती और अंधी लड़की जिसने एक भिखारी को अपना पती बनाया और मुझे ठुकरा दिया और फिर भी तुम इसे अंधी कह रहे हो रीटा अब की बार किसी भी मोड पर यह मुझे मिली तो यह सोने की चिडिया संदगी भर मेरे हाथों में भड़ पड़ाती रहेगा कि अब आपके भावी आई क्या क्यों दिल नहीं लग रहा है बक्वास बंद कर ठीक है ठीक है ओके सिकंदर ओ सिकंदर अब है या मर गया हूं तो जिन्दा आपी ने तो बक्वास बंद करने को कहां था तो तो खोल दू क्या बक्वास करता रहता है जब शादी नहीं हुई थी तो हर वक्वास सिकंदर सिकंदर की रट लगी रहती थी और जब से भावी आई है और जब से भावी आई है तब से सिकंदर को फ्लॉप पिच्चर की तरह डबे के अंदर बंद करके रखा है नहीं आई भावी एई क्यों लड़ रहा है मैं लड़ने रहा हूं भावी अंदर जाओ आपका इंजज़ार कर रहे है तू जा थैंक्यू बेरी मच्च मैं नाश्टा करके आतो हूं झालों मैं शबोड़ के तू है बंदर झालों में भावी एई नाश्टा का रहा है झाल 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 अरे जया तुम का वाइं बहुत देर हो गए बताया क्यों नहीं देख रही थी क्या तुम कैसे परेशान होते हो अच्छा जी आपको हमें परेशान करने में मज़ा हाता है रोस दुबे चले जाते हो और रात को देश से आते हो और मैं दिन भरा के लिए रहती हूं जुब तुमähänरा दिन झालों ऑर सरकार हमारा दिन भी तो आप भी कहा क्यालों में गुजरता है इसका मतलब है आप काम नहीं करते माना क्योंकोंकर करना पड़ता है सरोकार अगर मैं तोता होता तो मैं दिन रात तुम्हारे पास बैठता तुमसे बाते करता तुम्हें देखता और मैं अब आप चुपचाप से बैठके नाश्टा कीजी हाँ जी अब नाश्टा ही करेंगे और कर भी क्या सकते हैं आई बाबा आई बाब रे क्या हुआ लेट लेट और क्या तुमने घड़ी पीछे कर रखी है जी नहीं जी हाँ साड़े नौ बजा रही है और मेरी घड़ी में पूरे दस बच्चु के हैं पूरे आधे घंटे का नुकसान हो गया तुम तो हमेशा हbare अब हवा के घोड़े पे सवारज हो अरे हवा के घोड़े पे न रहा हूँ तो काम कैसे करूँ जानती हूँ आजक़ कॉमपीटीशन के जमान है कॉमपीटीशन का अच्छा स्वीटार्ट मैंने प्रिंट्स निकालकर लटका दिये हैं जब यह सूट जाए तो इन्हें प्रेशर मशिन में डाल देना अच्छा कुछ और और नई आज शाम को जल्दी आओगे क्यों ओफो फिर क्यों मैं तुम्हारी स्क्यों से तंग आ गई हूँ क्यों शाम को ममी डैडी आ रहे हैं इसलिए मैं तो भूली गया था अच्छा मैं जल्दी से जाता हूँ और जल्दी से आ जाओँगा राजिश किदर देख रहे हो तुम्हारी तरफ ओके बाई वाव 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 रोशगुल्ला जले भी जंगली जले भी सिकंदर जी तु पागल तो नहीं हो गया अरे भावी हुआ तोने लेकिन होने वाला था अच्छा हुआ तुमने मुझे रोक लिया शुक्रिया लेकिन भावी क्या चीज है कहां तुम्हारे हाथ में भावी कयामत है कयामत मेरे हाद में ते फोटो है अरे भाबी इसी की तो मैं बात कर रहा हूँ क्या धमा का है क्या होट है बिल्कुल शर्मिला जैसे क्या गाल है बिल्कुल हेमा जैसे और आखें कैसे हैं हिरनी जैसे ओफो मैंने कहा देखी पहलिया मत बुझाओ सुन्दर है एकदम सच हाँ और बताऊं क्या लगता है यह जंगली जली भी राजेश भया के बहुत करीब आ गई है या फिर राजेश भया इसके बहुत करीब चले गए है सिकंदर बहुत बोलने लग गया है भाग यहां से सॉरी भावी क्यों रे बबलू तुझे भी पता चल गया कि आज मम्मी डाड़ी आ रहे हैं तभी इतना खुश हो रहा है बोल क्या खातिर करेगा उनकी ओफ तानिया तुझे तो कभी अकल नहीं आएगी मालो मैंना मैंने अभी सोफे का कवर बदला है चलो उत्रो चलो हलो राजेश हलो स्विठाट मिला नहीं मिला एक और अरे तुम तो शर्मा गई क्या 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 बंबी डेड़ी आ गया यह देट्स वंडर्फूल इस न्यूस फॉर सेलिब्रेशन अच्छा तुम एक काम करो हां हां बाबा मैं बस में नहीं टेक्सी लेकर आ जाता हूं हां मेरे आने तो उनकी खातिरदारी करो ओके बाई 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 स्विठाट हां बाई क्या बातें हो रही थी मा बेटी में कुछ नहीं समझा रही थी मगर नहीं मानेगी भी कैसे आखिर बेटी जो मेरी है मेरी तारिफ बहुत हो चुकि लीजे शुरू कीजिए अरे राजेश को तो आने दिया होता आते ही होंगे राजेश आप खाये ने तो पकोड़े थांड़ हो जाएगा आओ राजेश आओ नमस्ते मामी जी नमस्ते डेड़ी कुछ देर होगी इस और राइट चलो जल्दे से मुहाद धोले श्क्यूज मी देखो बेटे इतने बड़े बंगले में हम दोनों रहते रहते घवरा गए हैं क्या ऐसा नहीं हो सकता कि तुम दोनों वहीं आजाओ हम दोनों हाँ हां बेटे ये मेरी ख्वाईश है कि हम सब साथ रहें तुम्हें कोई तकलिव नहीं होगी राजेश वो तो ठीक है अपना होना चाहिए लेकिन वो भी तो अपना ही है राजेश वेटा अपने से मेरा मतलब अपनी कमाई का डेड़ी वो तो सब ठीक है राजेश मगर मैंने जो कुछ कमाया है वो किसके काम आएगा बेटे तुम दोनों के अलावा तो हमारा कोई है ही नहीं लेकिन डेड़ी ये जया के हख में ठीक नहीं होगा। क्यूँ? इसलिए कि यहां अपना काम खुद करती है। वहां हर काम के लिए नौकर चाकर होगे। ये बेकार होके बैट जाएगी और इसका वक्त नहीं कटेगा। मगर इसे तकलीफ भी तो कितनी उठानी पड़ती है राजेश। इसी तकलीफ में तो इसकी राहत है, खुशी है। और सच पूछे तो डड़ी, मुझे जादा बड़े घर पसंद नहीं है। तुम बाते ही करोगे या कुछ खाने भी दोगे। अरे हां। अरे नहीं बेटा, हमने बड़ी अच्छी तरह से खाया है, बड़ी मज़दार पकुड़े बनाए हैं तुमने। देल रखने के लिए तो नहीं कह रहा है। नहीं, बिलकुल नहीं, राजुश से पूछ लो। हाँ ड़ी, बहुत अच्छे बनाए हैं, लेकिन नमक ज़रा कम है। बहुत तुम बाद में खा ले ना। मेरे लाइक कोई सेवा, बहुत देर से बेकार खड़ा हूँ। तू क्यों पके आम की तरह टपक पड़ा बीच में। आज आप लोगों का मूड अच्छा है न, इसले एक रिक्वेस्ट करना चाता हूँ। आज धर्मेंदर की पिच्चर का प्रीमियर है, फिर ये। कैमरा क्यों लिया तूने। बताता हूँ भाईया, बताता हूँ। यही तो एक रास्ता है वहाँ पर पहुचने का, फिलम वाले मुझे प्रेस फोटोग्राफर समझकर हाथ तो हाथ अंदर ले लेंगे। मगर मैं आपके हाथ में अपना कैमरा देकर इसका सत्यानास नहीं करना चाता। अरे इसका सत्यानास तो तब होगा जब इसका इस्तमाल किया जाएगा। मतलब, मतलब साफ है। यह तो सब मेरी एक्टिंग का कमाल होगा। यह देख लो, यह मैंने फिलम लोड की। कर ली, अब यह मैंने फोटो खीचा। खीच ले आना, थेंक्यू, थेंक्यू, पर्सो में फोटो भेज रहा आप लोगों की। फोटो तो पर्सो मिलेंगी लेकिन कैमरा अभी। चलो। तो मिस्टर जीरो, अब आप जा सकते हैं। देखा मेरी बेज़दी कर दी न। कोई बात नहीं सिकंदर, अगली वार हम तिरे लिए फर्स क्लास नया कैमरा लाएंगे। तैंक्यू सर। अच्छा बेटे, चलते हैं। थेर ये ना डाड़ी, नहीं बेटे, बहुत देर होगे। अच्छा राजेश। जी डाड़ी। अरे भई तुम लोग कब आओगे हमारे गर। जब इन्हें फिरसत मिलेगी। मैं आपी आया जाए। नमस्ते, चल चल तानिया। अरे क्या हूँ अब तक तो ठीक थे शुटाट ठीक कहा था सिर्फ बन रहा था। बताना पड़ेगा अरे वक्त तो देखा करो स्वीठाट मेरा बस चले ना तो इस वक्त को हमेशा के लिए रोक दूँ अभी आप अपने आपको रोकिया मुझे बहुत काम करना नहीं छोड़ो मुझे कुछ मदद करो जी नहीं ठीक है जैसी आपकी मर्जी चलो में स्थानिया कि अब तो मेरी हालत पर रहम करो यार दिन को तो आप परेशन करते ही हैं अब रात को भी बैट पर आके बैट गया है किसी को पता है मुझे सुभह के प्लेन से दिल्ली जाना है अब मेरा सोने का वक्त हो गया अब चलो यहां से भागो आउट चलो आउट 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 कि बत्ती बुझा दूं कि बत्ती बुझा दूं हाँ अंधेरा हो या उजाला मेरे लिए तो कोई फर्क नहीं बस बाते छोड़िये किताब बंद कीजिये और मेरे पास अधे बड़े मतलबी हो मैं मतलबी हूं तुम मतलबी नहीं हूं पढ़ने से जी नहीं भड़ा क्या तुम्हारे दिल की किटाब पढ़ रही है क्यों भरोसा ने मुझ पर भरोसा तो अपने आपसे भी ज़्यादा है लेकिन कभी कभी अपनी कंजोरी का एहसास हो एक बात पूछों जरूर पूछों गुरा तो नहीं मानोगे बिलकुल नहीं वो लड़की कौन है लड़की कौन सी लड़की सुबज इसके फोटोग्राफ स्प्रेंग किये थे तुम्हें जिसके आँखें हिरनी जैसी हैं वो इसमें हसने की क्या बात है तुम्हारे पागलपन पर हसू नहीं तो और क्या करो स्वीठार्ट वो लड़की एक मॉडल थी रीटा देड़ दू साल पहले उसके कुछ फोटेग्राफ स्खीचे थे कल एक्जिबिशन पर जा रहा हूँ न इसलिए उसके प्रिंट्स निकाल रहा है अब तक तो सुना था आज यकीन भी हो गया औरते बहुत छोटे दिल की होती है भला बताओ जिस लड़की के बारे में मुझे ये मालूम ही नहीं वो कहां है उसे आप मेरे पास ढून रही है पी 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 मैंने पीरी है राघरी नशीरी है पी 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 मैंने पीरी है राघरी नशीरी है लेले भावों में, लेले बाहुते धेरे में, महते महते अंधेरे में, लालालालालालालालाला मैं जराभी हूँ, तुम मैंने पीरी है, ना जड़ी नशी है क्यों दरता है दिवाने, क्यों दरता है दिवाने, मती में बेमाने, दत्रा भी रे ये मोसम ले पीने का, मरने का, जीने का, छलका भी रे मेरी करती जड़ानी को, जाले खोटे दे जोबी हो, लालालालालालालालालाला बेशराभी हूँ, तुम मैंने पीरी है, ना जड़ी नशीरी है करता है हुआ हुआ है कितना नशा मुझको जाने वफा सुझको क्या है पता प्याती प्याती आदा मेरी समझो मरती है क्या मेरी ला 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 मेजरा भी है ला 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 ल ला ल ला ला ल lotta मेरी आदा बरी ने पीनि कितना ने ले लिली को की धिरी में में महते मैं के अधीरे में ला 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 मैं तरावी है तो मेंने पीडिये तो मे नहीं है नोनसेंस तुम्हे किसने कहा ता कि विदेशी कस्टेमरों के साथ अपने दूसरे धंदों की बात करे हमें उनसे सिर्फ उसी काम की बात कर दी चाहिए जिसके कम्प्लीट होने पर वो हमें 20 लाग रुपे देंगे सब लोग प्लैन एक बार फिर से सुन लो यह नैकलेस देखा यह नकली है नकली ओ तुम आ गए गुड हाँ तो बिलकुल इसी जैसा दूसरा असली नेकलेस उडाने कल हमें दिल्ली जाना है जाने मन यहां क्या कर रही है जाओ बैटरूम में जाके मेरा वेट करो बैटरूम को कही है वेटिंग रूम ना बना देना माई डियर तुम्हारे कपड़े बदलने से पहले मैं वहां पहुंच जाओगा गो तुम इस ओपरेशन के इंचार्ज हो कि बैग लेकर दिल्ली जाओगे लेकर पुलिस आफकोर्स पुलिस वालों की नजरों से बचके प्रिंच शार्मिंग मुझे देखना है तुम अपनी स्मार्टनेस का जाल होटल की सर्वेस गहल पर कैसे फेखते हैं बाकी के इंस्ट्रक्शन्स आपको दिल्ली में मिलते रहेंगे नेकलेस उडाने का प्लैन मैंने बहुत सोच समझ कर बनाया है काम्याबी मुझे साफ दिखाई देती है एनी सजेशन्स दारलेंग ये खड़की में से किसे देख रहे हूँ आने वाले खड़की से नहीं दरवाजे से आते हैं डाल देंग ये नकली में क्लेस किसके गले में पड़ेगा ये तुमें कल दिल्ली में मालम हो जाएगा बहे हमी अ ऑाले आनी से खड़की अ किसके अस then सुरक्य और एपार में गिए प मेन शाया है लॉझ सीह समारी भी अरो एम मुंहें मत कय वक्या और ए जुपका साथ हामाे किसी का इंतजार है क्यों Beegam यह तो तुमारी एक ही अदास है फ्लैट हो गया लेकनो दूसरा मुचो वाला पहुत ही खूसट है एक एक चीज की तलाश ही लेगा अगर कोई खत्रा महसूस करो तो पर्स को यू कर लेना और और पर्स को खोल कर नेकलेस जमीन पर फेक देना जमीन पर हम बेगम तुम्हारी नजरे हमेशा आस्मान पे रहती हैं कभी जमीन पे भी देखा करता है क्या बात है डार्लिंग हाँ लगता है नेकलेस मेरे पर्स में है अहाँ नेरी जेब में है एक ही बात है चलो बेगम चलो बेगम साहिबा मैं तो जा रहा हूँ मगर मेरी गैर हाजरी में अपने आपको संभाल करें अपने आपको मेरा मतलब है नेकलेस को क्योंकि आखरी में नेकलेस सिर्फ तुम्हारे पास होगो और तब तुम बिलकुल अकेली होगी तुम फिकर मत करो डाली मैं सब संभाल लेंगी लेकिन क्या तुम सच हो जिस मलेन से बंबई वापस जा रहे हो मेरा दिल्ली में रहना ठीक नहीं है पुलिस को शक है मुझकर अगर मुझे पहचान लिया गया तो तुम सब पहचान लिये जाओगे समझी मैंने सब इंतिजाम करवा लिए प्रिंस और प्रिंसेस उसी होटल में आ रहे हैं प्रिंसेस का नेकलेस कब और कैसे चुराना है यह तुमें पॉल बतागा हाँ आप साब प्रिंस और प्रिंसेस होटल पहुच रहे हैं कुट बेगम साहिबा खुदा आफ़स वेलकम तो आर होटल यह हाइनस थांक यू वेलकम तू सर थेंक यू थांक यू सबक्ता है वेलकम तो डाव स्क्ड़ुण जसमें प्रिंसे प्रिंस संसांघर थेंक यू Here is your key, 205. Thank you. रिट्या रुख जाओ, इधर उधर मत देखो, दुम्हारा पिछा हो रहा है. मुझे मालूम है. उनका प्लैन क्या है? आज ये डाक्तों नेकले सुडाना है. लेकिन कब और कैसे, ये नहीं मालूम. कल सुबह की सिंगापूर की दो टिक्टे मिल सकती हैं? टिकट तुम्हे एरपोर्ट पे मिल जाएंगे. लेकिन क्या टिकट के साथ हम दुनों सिंगापूर जा सकेंगे? कल दुपहर का खाना हम सिंगापूर में खाएंगे. सत्यम शिवम सुन्दरम एक्स्क्यूज मी. जी. मुझे हजार रुफे का चेंच आएंगे. मिलने को सकता? क्यूं नहीं? मैं अभी लाके देती हूं. ओ नो नो आप आराम से लाने का मांगता. वैसे इस वक्त मैं बहुत बूर हो रहा हूं. आप साथ देंगा? जी नहीं. थेंक्यू. इस वक्त में ड्यूटी पे हूं. और ड्यूटी का बाद? सोचूंगे. हाई. अरे रिटा, तुम? चलो, तुमने अपने पूरानी मॉडल को पैचान तो लिया. क्यासी हो? बिल्कुल वैसे जैसे तुमने मुझे छोड़ा था. आज तुम बहुत अच्छे लग रहे हो. रिटा, मेरी शाधी हो चुकी है. शाधी तुमारी रही हो, मेरी तो लिए. ओफो, अच्छे, जरा मैं कपड़े तो पहन लूँ. एक साथ पहन लेंगे. ऐसा नहीं हुआ है, अफ़त हमारे खिल का. साधा नहीं हुआ है, साथ यकीन तर लो. ऐसा नहीं हुआ है, साथ यकीन तर लो. मैं के है चौर दिन से, रूगत जवाब बतन दिन से. मैं के है चार दिन से, रूगत जवाब बतन दिन से. सरकार वो कली हूँ, मैं घुसन के चमन की. जिसका अभी चमन में चलचा नहीं हुआ है, साथ यकीन तर लो. ऐसा नहीं हुआ है, साथ यकीन तर लो. पूंती है क्या जवाणी, ये जान तर तक देखा. मुझे को किसी अदा से, पहचान पर तो देखो. मुझे को किसी अदा से, पहचान पर तो देखो. तुम सोचते हो जैसा, वैसा नहीं हुआ है, साथ यकीन तर लो. ऐसा नहीं हुआ है, साथ यकीन तर लो. लो. आचरी को रहारा नत्मी ये भूले पाले चुड़ो की रेंक इनका मेला नहीं हुआ है साहब यकीन कर लो ऐसा नहीं हुआ है साहब यकीन कर लो ऐसा नहीं हुआ है साहब यकीन कर लो ऐसा नहीं हुआ है साहब यकीन कर लो यकीन कर दो लो अ अ मुआ है झाल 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 क्या करूई आज तुम बहुत खुब्सूरत लग रही थी आज डालिंग रोमेंस तुम समझ गई ना इतने भी क्या जल्दी अरे तुम जल्दी की बात कर रही हो हमारा बस चलता तो मुझरे वाली का गाना छोड़ कर चले आते हैं है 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 कुछ का हो ना अच्छा मुझरे वाली का गाना सुन कर दो अच्छा हो गया था डालिंग तो जान था ना उसी के पास यह जन्नत चोड़ कर कभी नरूँ पहले बत्ती बजाते हैं तुम्हारा शर्माना बहुत अच्छा लग रहा है बत्ती बजाती तो कुछ नजर नहीं आएगा नए वैसे तो रात है कुल कर दो इंचे रागो को खुशी के रात में क्या खाम जलने बारो का हुआ है मार डाला मार डाला है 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 अरे ओनों यह क्या मजाख है आज तो ऐसा ही होगा आचा है कोरा कोरा नत्नी है भूली भाली बस तुमेरे पहलो में बैटकर मीठी मीठी बाते करो चूंटी मत काटो मुझे नहीं अच्छा लगता कि अगंडि कुछ चाहले लुग नक्लास तो तारने दो नेकलेस ख़लो डार्लिंग कमान कमान डार्लिंग ऑ इस सम्झा करो डालिंग मिढ़को दोलना और वी डाहिS अईब कर मात नाम मात ओम अईण कर दो कर दो कर दो कर दो बखना है कर दो हेलो गुड मॉर्णिंग गुड मॉर्णिंग गुड मॉर्णिंग मैदम आप अपना पर्स खूल के रखिया मैडम आप लेत होँ है तो अखिने जलिजये हाई हैंसल हाई रीटा कमाल है कल रात अधूरा गाना सुनकर ही चले गए अच्छा नहीं लग रहा क्या गाना ओ हाँ गाना गाना तो बहुत अच्छा था लेकिन मुझे ज़रा जल्दी थी तुम ये भागती हुए कहां से आ रहे हुँ सोचा था बहुत लंबे उड़ने का था बंगर बैड लग तुम यहां क्या कर रहे हो फ्लाइट में कुछ टाइम था इसलिए सोचा कैमरा अनलोड कर लो कैमरा हे क्या सोच रहे हो कुछ नहीं तुम्हें और इस कैमरे को देखकर मुझे अपने पुराने फोटेग्राफिक की हवबी याद आ गई है किया एक दो रोज के लिए तुम मुझे अपना कैमरा देख सकते हो हां हा शेयौर लेकिन जरा संभाब के यूज करना हां हां समाल के इस्तेमाल करूंगी है यह लोग तो तुम्हारे लिए क्या आउडर करो कॉफी मैं एक मिन्ट में यह होके क्या कॉफी देना कर अब कर अब कर दो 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 यह लुदत強फर मों तुम्हारे लुदत अनातुआ है कर दो चलो चलो हलो स्वीठाट अरे भाई आज तो कमाल ही हो गया फ्लाइट बिल्कुल टाइम पर आगई अरे मैंने फोन रखा और घर पॉंचा ओके मिला बाय स्वीठाट राजिश राजिश तुम इस वक्त अपना कैमेर अपने पास रखला मैं दो दीन के बाद आके लेकी जोगी ओकी बाई आज अगा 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 पर न तुम्हारे कहने के मुताबिंग नेकलेस दिली छोड़ाई हूं छूट mów यह छूट है तुम अपनी पेवकूफ नहीं हो मेरी परसों की महनत तुने पलों में ही परपाद कर तुम एश्ष्परर एक बात क्यों प्युने नहीं करते किदार्ली तुमने मेरा प्यार देखा तुम्हारे एक जान तो क्या तुम्हारे साथ और भी सो जाने लेनी पड़ी तो भी मैं ये नेकलेस अपने हाथ से नहीं जाने दूँगा बॉस ये लड़की जूट पोल रही नेकलेस नेकलेस कहीं नहीं जाएगा देखा अपने मालिक को कितने लापरवा है फोन आये कितनी देर हो गए लेकिन अब तक नहीं पहुँचे तुम दोनों समझा नहीं सकते उन्हें मुझे आकेले छोड़कर चले जाते हैं आने दो खुब लड़ूंगी हाई स्विठाट अरे भई हम आ गए हैं क्या बात है आज हमारा कोई स्वागती नहीं कर रहा कोई जवाब नहीं इसका मतलब है कि केस सीरियस है इसलिए मिस्टर राजेश कान दबाकर अपना स्वागत खुदी कर लो वर्ना खहरियत नहीं क्यों ज़या आज़ हाफ हाँ नहीं अठरी शानती शानती धीरज घराय मैमान को पहले आराम से बिठाया जाता है फिर उस से बाते की जाती है मैं मजाग नहीं कर रहा है हाँ वो तो नजर आ ही रहा है तभी तो ये भी नहीं पूछा दिल्ली से आये हो, क्या लाये हो और क्या-क्या देखा वाह! क्या नेकलस था! आखे चौंधिया गई स्विठार्ट, असली हीरो का था कीमत कम से कम 20-25 लाग की तो होगी जरूर लाओं तुम्हारे लिया, तुम्हारे गले में उसकी शुबा और भी बढ़ जाएगी हाला बदलने दो, तुम्हें जरूर प्रेजन्ट करूँगा मुझे पहले एक घर चाहिए घर? क्यों ये घर नहीं है क्या? मैंने कब कहा, लेकिन रहने के काविल नहीं ना यहां कोई आबादी है, ना पासपड़ोस अच्छे बुरे समय का कोई साथ ही भी नहीं सबसे अलग मुझे इस विराने में बहुत डर लगता है तुम्हें डर लगता है? ऐसा होना तो नहीं चाहिए क्यों? मैं इंसान नहीं हूँ क्या? अखिर तुम चाहते क्या हो राजिश मुझे बहादुरी का एवोर्ड दिलवाओगे क्या? एक्जेक्टली, सच कहता हूँ जया वो दिन मेरे लिए बहुत ज़्यादा खुशिका होगा लेकिन अब मैं इस घर में नहीं रोंगी तुम डैडी से पैसे लेकर कोई दूसरे घर का इंतिजाम क्यों नहीं कर लेती? एक बात हमेशा सुन लो जया आइंदा तुम कभी मुझे अपने डैडी से भीक मांगने का मश्वरा नहीं दोगी समझी? आम सॉरी राजिश अरे अरे पगली तुम तो रोने लगी आम सॉरी देखो भई तुमारी आखों में आशू अच्छे नहीं लगते हस्दो हस्दो ना हस्दो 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 यह हुई न बात अगर तुम कुछ दिन और इंतिजार करती तो मैं तुमें सर्प्राइज देता अब बताना पड़ेगा मैंने फ्लेट बुक कर विया है कब? कहा? बंदरा में बस साथवे इंस्टॉल्मेंट बाकी है वो दी, कब्जा मिला? इंस्टॉल्मेंट का भी इंतिजाम हो गया है समझो कहां से? अरे बहुत बड़ा काम मिल रहा है बहुत पैसे मिलेंगे अभी जाओंगा और रात को आखरी टेंज से वापिस आजओंगा अब फिर जाओगे तुम? सिर्फ आज जाओंगा इसके बाद कभी ने तो ममेश आसे कहते है अब में कहूंगा बस आज इजाज़त दे दो प्रामिस प्रामिस अच्छा चलो अब जल्दी से मेरा बैग तयार कर दो उसमें एक छे रोल कलर के रख देना और दस रोल प्लाग इन वाइट के चलो चलो नो, नो, नो डर्ली कोई दो प्रामिस इस मी, और फ्रामिस मुझा उबीध है आप मेरे देश में मजे ले रहे हैं नेकलिस मेरे पास है लेकिन वो आप तो कल सुबह मिले नो, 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 हरी अबाउट दा मनी रुपए भी मैं कल सुबह ले लूँ आज रात के प्लेन के टिकेट्स आप लोगों के मैने कैंसल करवाए हैं कल सुबह की फ्लाइट से आप अपने देश वापस जा सकेंगें ओके ठीक है, ठीक है हम तो जाने का जल्दी होता बोलता तो हम रहता देखो जल्दी आ जाना अच्छा बाबा आखरी ट्रेन से डेफिनेटल आ जाओंगा ये नहीं ये नहीं वो दूसरा वाला देना इस कैमरे की आज मुझे जरूरत नहीं और हाँ स्वीठार वो साथ में फ्लेश गन भी दे देना आज रात को आप फ्री हैं क्यों? एक फंक्शन है फोटो किचवाने है I'm sorry, आज तो मैं बाहर जा रहा हूँ की स्वाफ? अब बस अभी और वापसी? रात को देर से आउंगा और कल कल का देखना पड़ेगा एक मिनिट है रही है देखा त्रिठार ये दूसरा ओडर है मेरे लिए कल तक रूपने को तयार है लेकिन मैं मानाता हूँ बिर्जू कहा है? बिर्जू? भॉस ने तुम्हे याद किया अब मैं चलो दरोगी तो नहीं? अब मैं चलो अब मैं राजिश सुनो जया कैमरे के पास एसेट की बॉटल पढ़ी है वो वहाँ से हटा दे रहा है तानिया कहीं इदर उदर गिरा न दे आखों में पढ़ गया तो कुछ देर के लिए अंधा कर देगा हाँ हाँ बाबा मैं सब कुछ ठीक कर दूगे हो सकते तो जल्दी आजाना ओके बाई कहो पोस्टमैन क्या खबर लाये हो वहां कि सब खबर लाया हूँ लड़की अकेली है और अंधी है अंधी है तो फिर भेज बदलने की क्या जरूर्थ थी इसलिए कि तुम अकल के अंधी हो तो मुझे ज्यादा वक्त बाहार रेना किसी के नजर में आ तो पहिछा जाओंगा और तुम घ्यान से सुनदो अंधर जाके उस अंधी को इस तरह डराओ कि वो सोचने समझने के काबिल न रहे और मजबूर होकर अपना निकले हमारे हवाले कर दे और देखो अगर मेरी जरुरत मैसुस करो तो दिया सलाई जला के मुझे इशारा कर दो समझे फोटोग्राफर तो गया अब मैं जाओं गर्दे इस वक जाकर जेल में जाने का इरद है क्या गुर्दू ये पूरा इलाका सुरज जो पही विरान हो जाएगा और तब मैं तुम्हारा कड़ा भी गुर्दू तो तुम्हारी चीक और पुकार कोई नहीं सुनेगा वहाँ जोड से खिरनकर जाद अस्ताथ तुम्हें जर्भाजन की चाया है या जान रोन की जान तो उन लोगों ने ले ही लियोगी फोन करना उनकी लिए मामुली खैल है लेकिन हमें तो नेकलेष顬 चाहिए नेकलेष मिलते ही हम कि उनक अतों से दूर भाग जाएंगे हुँए। जह झालोगी बच्चीट जह प्रका प्रका और का यह ज़ता हुआ। ज़ता। ज़ता। मैं तुमको ज़ता नहीं छोड़ा। ज़ता। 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 कर दो अपरोंगे अगो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो, या तो, फो, लुग है आही है। प्रेखच को लुग है लुग है वहा है लुग है प्ड़ः। खुवए लूप आडिया जॉए लुवए लुश्यार्वी जुवए लुऑ खॉए लुवए लुष लुए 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 लुश्यार्व लगता है भाबी तुम मुझे चने के जाड़ पे चड़ा रही हो आखिर इस तारिफ का मतलब क्या है कोई खास्ता में मुझे मुझे क्या काम होगा नहीं है तो बहुत बहुत थेंक्यू यानि वेरी वेरी शुक्रिया मैं चला प्रीमियर पे ओके भाबी सिकंडर हां बाबी उनके आने तक रुप जाएगा तो तेरा क्या बिगड़ जाएगा अरे भाबी जली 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 क्या भाजी भाबी नहीं भाजी जली बड़ाया मुझे सिखाने बावची अरे भाबी में तो देख रहा था यह जव पती है अभी हमाल क्षे अभाब मैं देख रहा था कि तुम बादूर हो या नहीं लेकिन भाबी तुम बहुत बादूर हो सिकंदर लाउंडरी से कपड़े भी तो लाने है कल बंध होगी तो भाबी मैं परसो ले आऊंगा अभी क्यों नहीं भाबी अभी टाइम मिला तो देखोंगा मैं अगर वहाँ डको में क्या कर रहा है हां कुछ नहीं भाबी कुछ भी तो नहीं कर रहाऊं मैं देख कैमिर को नहीं कर नहीं अबाकरो भाबी मैं क्यूं हाथ लगाऊँगा मुझे कौनसा फोटर ग्राफर बनना है मुझे तो हीरो बनना है हीरो मुझे क्या जरूरत पड़ी कैमेरे की जरूरत यह पड़ी है कि तू प्रीमियर जा रहा है तो फिर मेरबनी करी दो भाबी नए जा पना सिकंदर-ए-आज कि सावारी जा रही है सिकंदर आई तानिया आई तानिया हेलो फाय ब्रिगेट यह सैड्रोस सनी बिल्टी मिन्ट रोड फॉर्ट मार्केट देखे मैं अंधियों में देख नहीं सकती और हमारे यहां आग लगी हुई है मदद के लिए कोड़ नहीं आप जल्दी आये प्लीज ठेरी ठेरी शाहिद कोई आया है मदद मिल सकती है मैं देखेए यहां व्यां अंधियों मुझे कुछ दिखाई नहीं डिता प्लीज मेरे मदद कीजिए जब करांवही नहीं देख लेता हूं कहां अग लगी है को पलीज मेरी टो अच्छी कासिं अगले हुई है क्या कि यू डॉंट वरी अरे मैं अभी बुजा देता हूं अच्छी खासी आग लगी हुई थी अच्छा वह थीक समय पर आ गया अरे वर्ना पता नहीं क्या हो जाता कि अपने आपको बचाईएगा आप मेरी चिंदा मत कीजिए लीजिए यह बुजा दी अरे किसी का फोन किया था हेलो फायर विर्गेट वह देखिए अब आपकी जरूरत नहीं थोड़ी सी आगती वह मैंने बुजा दी थैंक यू और सॉरी फोर्ड़ ट्रबल यह आरन स्विच ओफ करना आप भूल गई थी क्या नहीं राजेश भूल गए होंगे अरे देखिए घबरात में मैं यह पूछना ही भूल गई कि आप कौन है आपको शुक्रिया तक अदा नहीं किया शुक्रिया थैंक यू धन्यवाद ये गैरों के लिए होता है भावी मै मैं कोई गैर थोड़े ही हूँ मैं तो राजेश का दोस्त हुँ हूँ बहुत करीभी दोस्त हुल कुल अपनों की तरहां ये शायए राजयस ने आपको कभी नहीं बताया क्भीने बतााई किया नाम है आपका कदिसे रवी तो तो क्या उसने ये भी नीब बताया है कि माज़ घर पर आने वाला हूं नहीं तो चुह पूरानी आदत है बाबी हमेशा ऐसा ही करता या ऐसा फटी तू शाइक भूल गए होंगे आपको क्या मालूँ मैं उसे बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ भावी जी मगर आप इधर उधर क्यों गुम रहे हैं क्या देख रहे हैं प्लीज बैठिये ना पहले अच्छी तरह आपका घर तो देख लू एसे तो कोई खास चीज नहीं है भावी यह आपका सली का कितनी खूबसूरती से आपने घर को सजाया हुआ है भावी है रत हो रही है क्यों जूटी तारीफ कर रहे है मेरी आप जूट अरे जूट तो मैं कभी बोलता ही नहीं भावी जो देखा वो बता दिया अच्छा बैच जाईये में आपके लिए नहीं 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 बिल्कुल नहीं भावी अगर चाय वाई की बात करोगी न तो मैं चरा जाओंगा मैं आपको तकलिप देने के लिए नहीं आया आप हमारे घर में पहली बार आए हैं तो क्या हुआ आप तुम्हेंने घर देख लिया है आता ही रहूँगा फिर पिलूँगा भावी आपको हमारी दोस्ती का अंदाजा नहीं पैदा होने से लेकर जवाण होने तक हमने हर काम साथ में किया है जी हम दोनों का जन्द पेसात हुआ मेरा मतलब है एक दिन एक तारीख एक वक्त खाया एक साथ खेले एक साथ और स्कूल एक साथ गए भावी हमारी कॉलेज की तो शान ही लग ती क्या जमाना था अपना भावी हम दोनों किरकेट टीम में भी एक साथ थे राजेश बैट्समन था और मैं बोलर वो सेंचुरी मारने में उस्तार और मैं गुगली फैकने में गुगली गुगली और ये फोटो है न भावी फोटो इसमें जो दूसरे निमबर पर खड़ा है न वो मैं ही हूँ अब तो सपना सा लगता है किस तरह कॉलेज उसे कंधों पर उठाया करता था और लड़किया और लड़किया तो दिवानी थी राजेश की हाँ मुझे तो उसके सामने लिफ्ट ही नहीं देती थी पता नहीं क्यों लड़कियों की आदत है बैट्समेन पर मरती है और बोलर से डरती है वो तो नहीं मरते थे किसी पर क्यों नहीं क्यों नहीं कनहया गोपियों में रहे और बंसी ना बजाए मगर आपको उसके बारे में आपना वाडिया में पड़ते ने रवी भाईया आपको अपने कॉलेज का नाम भी नहीं याद भाभी हालात ने तो कोलेज तो क्या अपना नाम पता तक भोला दिया है और कॉलेज छोड़े हुए भी बहुत दिन हो गए और भाभी यह सोचा भी नहीं था कि अचानक आप इस कॉलेज का नाम पूछ लेंगी बादब बामुलाइजा होशियार आगे सरकार जापना सिकंदर आजम की सवारी आ चुकी है अच्छा भाभी मैं मैं चलता हूं क्यों ब सिकंदर हर वक्त मजाग अच्छा नहीं लगता मजाग कहां कर रहा हूं भाभी वह महाशे तो ऐसे गायब हुए जैसे घते के सर से सिंग तू अपनी इस दिन तारिफ क्रूं करता है अपनी मैं तो उन महाशे की तारिफ कर रहा था कौन सा चुचु का मुरब्बा है पहली बार चका है बोलने से पहले सोच लिया कर लिये महाराज वो आपके राजश भाया के दोस्त है दो दोस्त फिर तो एम सॉरी लेकिन आप भ अपड़े लेने के लिए मुझे भेज दिया लेकिन पैसे दिये वहाँ बहुत बढ़िया यानि यह भी काम महीं करो कर लेता हूं मेरा क्या जाता है बाबी इसमें एक पांच की एक दो की और एक दस की कहो तो पांच की लेलू हाँ लेले वेरी गुड प्रिमेर भावी तेंक्यू खुल जा ओ सिकंदर ओ सिकंदर देख तो दर्वाजा शायद ठीक से बन नहीं हुआ चला गया ओफ वो प्रिमेर की दुन में तो इसे कुछ यादी नहीं रहता कितने बार समझाया है नहीं चोड़ूंगा बेवकुल नहीं चोड़ूंगा कहां है वो कहां है कौन है क्या चाहते हैं राजेश राजेश तुम्हारा पती तुम्हारा हजबन कहां हो बलो वो तो दो अपने पति को सिखाओ पहले समझी मैं अपने पती के खिलाव एक शब भी नहीं समना चाहते हुए लो सुन लो सुन लोगी तो कान फड़ जाएंगे ऐसे करतुद है तुमारे पती की चुप करो नहीं बरदाश हुआ ना होगा भी कैसे तुम तो अंदी हो तुमें क्या बता वो बदमाश है आवारा है लुच्चा है लफंगा है पक्वास बन करो चले जाओं यह से गेट आउ यानि मेरी डॉटर इनलाओ के साथ प्यार का नाटक रचा नाटक मालूम है यह जूट है बक्वास है तुम अगर शराफास से नहीं जाओगे तो मैं पुलिस को बुलाओंगी बुलाओ ना मेली तकलिप कम हो जाएगी मैं पुलिस टेशन जाने से बज जाओंगा बुलाओ ना प्लीज बुलाओ मेरे पास सबूत है यह देखो देखा यह तो पागज है पागज तो तुमारे लिए है क्योंकि तुम अंधी हो ना यह तो लव लेटर है लव लेटर मेरे डॉटर इनलाओ को लिखा है सुनाओं पढ़के शरम से डूप मरोगी इतना अगंदा है सब क बिखा है अब मिले कहां मिले ऐसे मिले अगरे उब चली शरम मैं तो जरूर उसे जो आंगा आक तुम क्यों नहीं देखा अपनी डॉटर इम लाओ का योट नहीं रोका तुम नहीं चानी लोक हां और तुमारे बैटे नहीं से हरे हम कैसे रोकते है तुमने सुना नहीं, कमान सेती, रभू का वचन, स्त्री का पाव, जो निकला एक बार सदा के लिए निकल गया, विका मॉडल थी, राजिस उसके फोटो खिष्ठा था, नंगे फोटो, अब तुम खुश समझ लो, जब एक जवान डड़की मर्द के सामने कपड़े उतारेग तो क्या होगा, वही होगा, मेरी तो किस्मत फुड़ गई थी, मेरे बेटे पे तो जादू किया था उसने, बागल हो गया था, मेरी बात नहीं मानी उसने, चादी कर ली, हैंने सोचा शादी के बाद ठीक हो जाएगी, लेकिन ठीक होगी कैसे, उसे बिगाडने वाला तो राजेश, मालू है, दो दिन पहले दोनों कलकत्ता गए थे, कलकत्ता, वो तो दिल्ली गए थे, अरे कहीं भी गई हो, गए तो थे, उससे क्या फरक पड़ता है, और वापस भी आ गए, आज दुपेर की प्लेन से, मैंने अपने आखों से देखा है दोनों को, लेकिन आप क कोना हिंदूस्तानी अवरत, तुम क्या कर रहा है मेरे बेडरूम में, क्या, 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 तेरो मैं दिखाता हूँ, देखो दूसरा सबूत, अब को यकिन आएगा, क्या सबूत, क्या है यह, फोटो फोटो, तुमारे वफादार पती का फोटो हो, रीटा के सार, कहां से ला तुमारे डेसिंग टेबल में, ते शरम गले में हाथ डालके खड़ा है, अपने पत्नी के सीने पे मूंग डल रहा है, यह जूट है, यह, यह राजश का हूँ मेरा फोटो है, तुमने देखा, किसीने बोला, बोलो, बोलो, हां, मैं जानते हूँ, फोटो में जटो, यह तुमें पुलिस को दे दूना, नहींचे खाक करवा, अंदर करवा दूना, नहीं- Дharजस अपत्ताइ अपो नहीं, तुम मेरे ढसे को जीज नहीं ले जा सकती, दो, दो मुझा लेकि यह तुम्हारी नहीं है मेरी है मेरी मैं यह ले जाओंगा जरूर ले जाओंगा कम से कम तुम्हारे पती की शराफत का पोल जो खुल जाएगा यह जो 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 अच्छा मोका है यह बुटे क्या बगता है इडियाट कहीं का बस बस सब पता है पता है जा अंदर जाओंगा ताइम आपकरता है मुझे सब मालूम है बाबी तुम रो रही हो बात क्या है आखिर हुआ क्या उस बुद्धे की बात से परिशान हो रही हो क्या भाई अमें क्या बताओं वो क्या कह रहा था वो कह रहा था राजेश और रिटा एक दूसरे से प्यार करते हैं और रिटा अपस में कोई कहरा संबंद है लेकिन तुम्हें तो राजेश पर भरोसा है ना भाबी है तो लेकिन वो ड्रेसिंग टेबल पर रखे हुए तस्वीर दिखा कर कह रहा था वो रिटा और फिर तो हो सकता है बुड्डे की बात में कुछ सचाई हो राजेश पर कोई इंजाम आ जाए बात बढ़ जाएगी भाबी मेरी मानों इससे पहले हम ही सब कुछ पुलिस को बता देते हैं ठीक है तुम कहते हो तो फोन कर लेते हैं अरे अरे भाबी आप क्यों तकलिफ कर रही है मैं कर देता हूं क्या नंबर है हाँ देख लिया टू वान टू वान थ्री शिक्स वन सेगण हाँ कुलाबा पुलिस्टेशन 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 देखे मैं मरिन ड्राइव सनी बिल्डिंग ग्राउंड फ्लोर मिस्टर राजेश के घर से बोल रहा हूं हां जी बात यह है कि अभी अभी एक बुड़ा आया था उसने मेरी भावी को गालियां दी डराया धमकाया और साथ-साथ एक चांडी का किम्ती फोटो फ्रेम भी ले गया है हां सर जी राजेश घर में नहीं है मेरी भावी देख नहीं सकती वो अंधी है हां वो पुलिस टेशन नहीं आ सकती आप मेरी और से एंसी नोट कर लिजिए ना मेरा नाम रवी है आप आ रहे हैं ना थैंक्यू थैंक्यू सब इधर ही आ रहे हैं आप तो डरने की कोई बात नहीं है ना बहुत अच्छा हुआ रवी भाया जो तुम वक्त पर आ गए लेकिन तुम अचानक आ कैसे गया है क्या बताऊं भावी भगवान जो करता है अच्छा ही करता है मैं अपना है पैकर भूल गया था अब मुझे पूलियो से बहुट डर लगता है ना चाने क्या क्या पूछेंगे तुम्हें क्या जो सची बात है बता देना इसके आने तक ते तुम्हेहारौ गे नी अहां क्यों नहीं भला इतना कुछ हो हो जाने पर मैं तुम्हें अकेला छोड़कर थोड़े ही जाऊंगा रवी भृया ना चाने मैं तुम्हारे यह संग कैसे उतारूंगी क्या बात करती हो भावी एहसान कैसा यह तो मेरा फर्ज है आखिर मैं राजेश का दोस्त हूं आप ठेरो भावी मैं देखता हूं कौन है मिश्टर राजेश जी नहीं मुझे रवी कहते हैं आपको क्या चाहिए अच्छा तो वो आपके ही डैडी थे जो मेरे पति को गालिया दे गए है उन पर जुटे इल्जाम लगा गए है जी जी हां एक्चुली वो ज़रा परिशान थे एक्चुली परिशान थे तो घर में बैठें दूसरों को क्यों परिशान करते हैं क्या पागलपन है यह यूसी यूसी उन्होंने जो कह था ठीक है मैडम पागल तो मैं हूँ तो यहां क्यों आए है पागल खाने जाए लगता है वहीं चाना पड़ेगा क्योंकि मैंने अपने डैडी की बात नहीं मानी और रिटा से शाधी कर ली इन बातों से मुझे क्या मतलब जी आपको नहीं हैं आपके हजबन को वो तुलों फ्रेंड है आई मिन बॉइफ्रेंड गल्फ्रेंड उनके रिलेशन में थोड़ी गड़बड थी बड़े बेशर्म हैं आप एक शरीफ आदमी के बारे में उसकी पत्नी के सामने गंड़ी बाते करते हैं शरम नहीं आती है आपको आँ शरम इसके बारे में आई डोन नो मैंने रिटा को बहुत समझाया लेकिन नहीं मानी आखेर वही हुआ क्या हुआ आप कहना कह चाहते हैं यूसी यूसी रिटा दो दिन पहले दिल्ली गई थी आज वापस आई है राजेश के साथ सुना है वहाँ उसने नेकलेश चुराया है बीस पचीस लाग का और वो नेकलेश रिटा ने राजेश को दिया है तो आपका क्या मतलब है कि नेकलेश इस घर में है आई मिन हो सकता है ना नहीं मैं तो राजेश से कहने आए हूँ कि अगर निकलेश इसके पास हो तो पुलिस को दे दो वरना बुरी तरह फस जाएगा क्योंकि रिटा का मडर हो चुक्छा है करें रिटा का मडर किस ने किया इसी यह तो नहीं मालूम लेकिन इलजाम राजेश प्यार रहा है मेरे डड़ी को तो यकिन है कि राजेश ने निकलेश हलब करने के लिए रिटा को माल ड़ाला नहीं यह जूट है ऐसा नहीं हो सकते लिकिन लेकिन ऐसा हुआ है, मैं क्या करूँ सब सबूत राजेश के खिलाफ है मुझे पुलिस ने बुला है स्टेटमेंट देने के लिए मगर मैं नहीं चाहता कि बेकसुर राजेश मर्डर केस में फश जाए I mean फांसी पे चड़ जाए You see You see आया इसलिए हूँ कि सारा जगडा मैकलेस का है अगर गलती से वो इस घर में आ गया हो तो आप मुझे दे दिजिए मैं वो पुलिस को देकर राजेश की पोजिशन क्लियर कर दूगा बाबी फोन ठीके मैं ही ले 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 ता है हलो इंस्पेक्टर साब को लावा पुलिस टेशन से हाँ जी मैंने ही किया आए नहीं आप क्या कहा कंप्लेंट लिखवाई है मिस्टर फंडांडिस ने और राजेश और रिटा का फोटो भी दिखाया क्या कह रहे हैं आप इंस्पेक्टर साब अरे राजेश एक शरीफ आदमी है क्या घर की तवाशी रहेंगे आप क्यों इंस्पेक्टर साब यहां कोई ऐसा नेकलेस मेकलेस नहीं है वारंट ठीक है आप वारंट लेकर आईए आम यही है नहीं राजेश देर से आएगा अच्छा बहुत अच्छा अजीब चक्कर है इसी कोई चक्कर अभी तो नहीं है लेकिन हो जाएगा नेकलेस अगर इस घर में मिल गया तो कहाना नेकलेस इस घर में नहीं है आल राइट आल राइट आप जानिये समझाना मेरा काम था मैंने समझा दी मैं तो जा रहा हूं पुलिस में स्टेटमेंट देने के लिए हाँ और मैं कर भी क्या सकता हूँ पुलिस ने बुलाया है तो स्टेटमेंट देना ही पड़ेगा तुने समझाने की कोशिश तो मैंने की आगे तुम जानो तुम्हारा काम जाने तो मैं जाओ प्रोने से क्या होगा भाबी जी अपया मुझे कुछ समझ में यह रहे कि असब क्या हो रहा है सिधी सी बात है रीटा ने नेकलेस चुराया 20 लाग का राजेश उसके साथ था रीटा का हो गया मल्डर इल्जाम किस पर आया राजेश पर ना भाबी भाबी मेरा मतलब यह निया कि राजेश ने जान भूज कर किया होगा मगर दोखा भी तो खा सकता है मुम्किन हो रीटा खत्रे में फच गई हो उसने अपनी जान बचाने के लिए वह नेकलेस राजेश को दे दिया हो और राजेश उसे घर पर लेया हो देखो भाबी चुपाने से मुश्किल और करते हैं तो राजेश पर इल्जाम नहीं आएगा मुझे मुझे कुछ नहीं पता मुझे सिर्फ इतना मालूम है कि राजेश ऐसा नहीं कर सकता भाईया तुम यहीं ठेरो मैं डाड़ी को फोन करते हूं यह क्या कर रही हो भाबी उन्हें भी बताओगी कि रीटा और राजेश के गलत संबंध थे उनके दमाद ने उनकी बेटी को किस तरह दोखा दिया है यह सुनकर तुमारे डेड़ी को दुग नहीं होगा देखो भाबी ऐसी गलती भूलकर मत करना बात बढ़ाने की बजाए तो हम दोनों मिलकर हल करते तो अच्छा है लेकिन कैसे नेकलेस देके मैं तुमको कैसे यकीन दिलाओ रवी भिया मुझे यकीन दिलाने से क्या फाइदा यकीन तो पुलिस को आना चाहिए घर की तलाशी होगी और अगर नेकलेस मिल गया तो तुम लोग बहुत बड़ी मु रजेस ने आपको ना बताया हो कि अगर बताया तो था किस नेकलेस के बारे में जो नोने दिल्ली में देखा था वो कह रहे थे कि वो इसका मतलब साफ है कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गड़बर जरूर है देखो भावी इंसान की नियत बदलते देर नहीं लगती हो सकता है कि राजेश खुद नादानी कर बैठाओ मेरी तो किस समझ में ने यार है कि मैं क्या करूं मेरा ख्याल है कि पुलीस के आने से पहले हम खुदी घर की तलाशे ले ले नेकलेस होगा तो मिल जाएगा छोटा सा घर है ठीक है तुम कहते हो तो देख लेते हैं कि अरे क्या मेरा कहां गया है कि राजेश तो यहीं छोड़ गया था है कि शाक फिर ले गया हुआ कि कहां होगा नेकलेस है कि कि इतने डिरावनी आखे है कि यह सुप्रेस बचा है इसे देख लेते हैं कि रवी भाया देखना क्या है कि अगर हो तो इसे जला दो कि सुन्हें तुम्हें अगर इस घर में रिटा के कोई चीज नुज़र आए तो उसे खत में कर दो ताकि पुलिस को कोई सबूत न मिले भावी यह खत रिटा के नहीं तुम्हार है देखा आजुश मैं भी दूसरों की बातों में आकर तुम पर शुक कर बैठी यह मैंने ठीक नहीं कि पर आसे कि आज लेन हैं ख़र की कि पास क्या कर रहे हैं कि तुमने गारी की आवाज नहीं सुनी गारी की आवाज नहीं तो किसकी गारी वोस्की पुलिस की लेकिन मुझे तो कोई आवाज नहीं कि तुमने कर वह संदिया भावी तुम तो ऐसे कह रही हो जैसे की मा जूट कह रहा हूं तो भास इस कि नहीं कर नहीं मुझे तो उस बुड़ों उसके बेटे पर शख हो रहा है दोनों की आवाज बिल्कुल एक जैसी है वाह भावी वाह अच्छा शक किया तुमने अरे बाप बेटों की एक जैसी आवाज नहीं होगी तो क्या मेरी और तुमारी होगी फिर भावी मैंने अपनी में हैसस नहीं किया होगा है क्ला नियुक्र भाइण कि दोनों बाप बेटे थे लेकिन दोनों के पास एक जुदा हτι नहीं होगा के, जुद्धों की आवास विकनल रोग जह इंडे डिया नहीं भाइण, तुम्हाइठ परिशान्त हेलो इंस्पेक्टर आईये प्लीज आईये प्लीज आईये बहुत देर कर दिया आपने हैसी भाबी काफी परिशान हो चुकी है क्या बात है बताए भाबी इंस्पेक्टर सहाब शान को यहां गुड़ा आया था हैसी और वो यहां से फोटो फ्रेम ले गया जो राजेश और रिटा का है जी वो गुड़ा और उसका बेटा दोनों पूरी स्टेशन में बैठे हैं राजेश के खिलाप उन्होंने कंप्लेंट दिखवाई मालू में राजेश ने रिटा का मर दालत करेगी पुलिस ने राजेश के खिलाप वारंट जारी किया है और मैं उसे गिरफतार करने आया हूँ बताए इस वक्तों कहां है इंस्पेक्टर माना की कानून आपके हाथ में है मगर इस तरह मजबूर औरत को ढहराना दंकाना अच्छी बात नहीं आप कोन होते भी बोलना है आदालत में बोलिए अच्छा मिसिस राजेश बताइए वो कहां है वो वो अपने किसी काम से बाहर गया है देर से आएंगे इस घर की तलाशी किसने लिए जी यकीनन नेकलेस धूंडा गया है मिला जी नहीं इसका मतलब है आपको नेकलेस के बारे में मालूम ह पिर तो ये भी मौलूम होगा कि नेकलेस कहां है मैं सच कहते हूं मुझे कुछ नहीं मालूम मिसिस राजेश आप हमें धोका नहीं दे सकती वैसे भी एक अच्छा शहरी होने के नाते कानून की मदद करना आपका फर्ज है आपने अगर हमें नेकलेस दे दिया तो आपके प वह जो कि या नाम बताया था आपने मिश्टर रवी है नेख्लेस मिलते ही सीधे मेरे पास पुली श्टेशन चले आप थे अर्य कि अज़िए पुसके कहा जाएगा अजयाँ क्या सोच रही हो भावी बड़ बहुत कम है जल्दी ढूंडो रवी भाई लगता है नेकलेस की जरुदत पुलीस से ज्यादा तुम्हें है क्या यह यह तुम क्या कह रही हो भावी मैं ठीक कह रही है मेरी बात का सच सच जवाब दो हाँ हाँ जल्दी पूछो इंस्पेक्टर की चूते रबड के थे या तुम ने इशार करके उन्हें उतारने के लिए कह दिया था रावी तुम भी पुझे उनका साथी समझ रही हो मैं को गुंड़ा या बदमाश थोड़े ही हो तुम ने गुंड़े हो ना बदमाश यह मैं अच्छी तरह जानती हुए तुम इस घर तो नहीं पीटे नहीं तो इस घर में तीन क्योंकि मैं तुम्हें जूतों के एक सी आवास के बारे में पहले ही पूच चुकी थी तुमने इशारा करके इंस्पेक्टर से जूते उतरवाई ठीक है मेरा वी भाईया तुम नहीं दिया स्लाई जलाने की जरसी हरकत कैसे सुन ली मेरे कान ही मेरी आखे हैं जरा सी आहट म अगर मुझे नेकलेस मिल भी जाए तो मैं आपको वापस नहीं करूंगी क्यों क्या मतलब क्योंकि नेकलेस की वज़े से तुम्हारी जान जा सकती है वो बुढ़ाई शायद तुम्हें माल राए ताकि उसे हिस्ताना देना पड़े इससे पहले कि मैं तुम्हारी जान ले छोड़ो मुझे तुम मुझे नहीं मार सकते है तुम उस बुढ़े की तरद जालिम नहीं मकार नहीं अगर तुम्हारी जगवा बुढ़ा होता नो तो मैं उससे ही सब कुछ ना कहती हुआ कि मैं इंसान की आवाज से उसकी दिल को पहचान लेती हूं रवी भाया मुझे विश्वास है तुम ऐसा कभें नहीं करोगे भाभी रावी तो सारी दुनिया का अंधेरा दूर करता है लेकिन तुम के से रवी हो भाया जो रवी होकर भी अंधेरे में बटक रहे हूं इस अंधेरे से निकल जो बस बावी बस मैं आके होते हुए आज तक अंधा थ जिन्दीकी का सही रास्ता नहीं देख पाया लेकिन आज तुम्हें मुझे सही रास्ता दिखा दिया उठो बैल्या मर्द की आँखों में आसु अच्छी नहीं लगए मुझे अशिर्वार्दो भावी मैं तुम्हारे किसी काम आ सको तुम मेरी चिंता मत करो तुम यहां से चले जाओ लेकिन हुश्यार रहना सुना है ऐसे लोग आसानी के साथ अपने जाल से निकलने नहीं देते बल्कि जान के दुश्मन बन जाते हैं जल्दी चले जाओ झाल प्रवार्दो प्रवार्दो तुम जाओ रवी बर्या कौन है ये? रवी बर्या? बर्या? बोलो, तुम वोईटे क्यो नहीं? बोलो कौन है ये? बोलो, क्या हो रहा है नेरे घर में ये? बोलो ना तुम, क्योन है? अर्वां साथे! तनिय हम रहो बन्म, जोटे मैं नहीं के लिए रानल वमॉ材? तनिया प्लिज मुझा मुझा फुर्षारब? आनिया का? खुप छ्वकिरा आन कर दो ही आनिया वह जो आनिया ever? तनिया अनिया थक्लिणा इसा? तानिया इधर आओ इधर आओ तानिया तानिया चुप करो आज ये तुम्हारा कहना नहीं मालेगा तानिया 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 नहीं तानिया नहीं तानिया नहीं तानिया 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 प्लीज तानिया तन्या कं तन्या कं तन्या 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 तन इसे मत मारो, इसे क्या भी गड़ा है तुम्हारा, मत मारो तानिया को, तानिया मुझे ज्यादा बोलना पसंद नहीं तानिया बादप, बामुलाईजा, होशियार जुबान नहीं खोलना, वरना जहापना सिकंदर आजम की सवारी आचुकी है अरे, क्या ड्रामा हो रहा है तानिया, आई तु आके खुश किसमत है प्यारे लेकिन खेर, अब अपुनने भी सोच लिये अगला जनम होगा ना भाबी या तो बनूँगा हीरो, या फिर कुट्टा पता नहीं भाबी आज पिच्चर में दिल ही नहीं लगा और वेसे भी मुझे दनीन बहुत आ रही है कहो तो यहीं सोजाओ, हाँ भाबी कहो ना भाबी, क्या हुआ अरे क्या बात है भाबी आज तुमने मौनवरत रखा है मेरा मतलब है खामोशी का रोजा हाँ? चलो अच्छ है भाबी बोलोगी, तो जट से कोई काम बोलोगी, सिकंदर ये कर ले, वो कर ले लेकिन भाबी, जहापना इस वक्त सोने के मुड में है काम के नहीं मुड नहीं, ओफ ओ अजहर का मुल्टा हो रहा है भाबी, चलता हूँ सुब जल्दी हाँगा गुटनाइट हलो, हलो जया बीटी, डैडी कैसी हो अच्छी डैडी, राजश गर पर है नहीं, नहीं है हाँ है नहीं नहीं है है यह क्या लगाया है, हेलो मिटी, हेलो, हेलो, फोन भी कट कर दिया, रहने भी दो, यह कोई वक्त है फोन करने का, शाबाश, वाकही तुम बहुत समझदार हो, कि अ होनास, यह हेलो, हेलो, इकन कर दो माकटारू हो अ हुदत काма है, हेलो, कि वक्त बहुत समय के एलोपक compassहर हो एलो भी कर दो, श 대प खपनीए रहने, क alleen रहने, के आसिया, तुम था यह+, वक्त अ है, हो, भी कैस्दू है हो धिगा तुम गुम बहुत समय का पू gnkl, यहा है, ह हलो कौन? गलत समझी ना तुम हमें नहीं देख सकती बर हम तुम्हें देख सकते हैं हुआ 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 कि कि वो सकता है कि रैजेश के दिना नि कर बैठाओं विजर्टर इन लव लेटर है जेज़ न जीटा ने राजिस घ्लब कर दिना को मार रहाँ और अक ले दोर्टर periods और नौपलिषा है और ओ निकलिस उसीर निकलिस अने सःमार रादा अजय हूसे अधि उतरी हूसे है इस अधरा रिंद्धिन रादा रोच का āपय ओंध स्ट्पब ऑन पहितं вм मिखतकुए पॉफल करें मिखतकुए प्यासोचरेयो भावी वर्थ भूत्कम है प्यासोचरेयो भावी वर्थ भूत्कम है क्या मेरा पहले तो या नहीं था राजिश सिकंदर लेकी गया होगा मकली एकना भावी या प्रोब्लो कर प्रोब्टो में उलो कोईकतरा उलो कि उलो पहाँ है, जलो कि ऑडाई है, जलो में पुरो चाहे हैं। कुछ। तो में खाहब, क्कें क्णाथ, पोर्कों रिखनार्टा भिखिए ती लुखिए्चिए। झाल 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 वह जकि ए प्रड़ों एक भंपूछ स्टुष्छ अ जरी कि ए प्रड़ू आगे एक प्रड़ आगे प्राद़ प्राद़ जिक सब्स्टेंशे एक प्रड़ी है जका एक उर रहा है वी प्रू। लो भूँजरर नूए्टा सबस्केछा है हुआ Princiariat कर दो कर दो कि इस घर के दिये तो मैं बुझाने आया थे लेकिन यहां तो कुंदन पहचान ली मेरी आवाज कह तुम भी उन गुंदे बदमाशों के साथी हो साथी मेरा दर्जा क्यों घटा रही हो जया मैं उनका साथी नहीं मैं उनका बॉस हो बॉस मुझे तुम धोखा नहीं दे सकती अब चुप चाप वो नेकलिस मेरे हवाले कर दो नेकलिस कैसा नेकलिस यहां कोई नेकलिस वेकलिस नहीं है है इसी घर में है और वो तुम्हें देना ही पड़ेगा कुंदन तुम अपना वक्त जाया कर रहे हो यह तो तुम्हें आने वाला वक्त ही बताएगा कि मैंने इस वक्त का किस कदर पायदा उठाया है यह तुम क्या कर रहे हो मिट्टी का तेल इधर उधर चड़क रहा हूं कुंदन अंधेरे में तुम्हारी सूरत नजर नहीं आ रहे हैं उजाले में देखोंगा अब तुम जूट किसलिए बोल रहे हैं मैं जूट नहीं बोलती है वह तो मैं बहुत अच्छी तरह से जानता जाया वो नेक्लेस मुझे दे दो मैंने कहाना मेरे पास नहीं है अच्छा जो कस तुम्हारे घर में है वही दे दो न कमीने कुट्टे तुम्हारी यह जुरत ची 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 इतने बड़े बाप की बेटी और गालियों पर उतर आई तुम भी तो कमीने पर उतर आया हूं कम और दोते के साथ क्या कर रहे हो वही जो बाद में तुम्हारे साथ करेंगा ठाए विवियों घर रहे हूं यह तो मैं पुथ ब implants done रहा कि मैं किस तरह कितर राव थर पायूं कर बेरहमी से सासे चीफा का कि तुम्हारे हाथ कि आएगा सी जल्दी करेंगा आराम से बताएंगा, जया, आज की रात का मैंने बहुत बेस अबिस अंतिजार किया, और आज की रात बहुत दिनों के बाद आगी, आज की रात अपनी है, ये घर अपना है, और तुम, तुम भी अपनी हो, मैं कहती हूँ, मैं कहती हूँ, निकल जाओ यहां से कुंदन, एक बार निकल कर आज तक पच्ता रहा हूँ, तुमने मुझे ठुकरा दिया, शादी से इंकार कर दिया, तुम्हारी एक ना ने मुझे इंसान से हैवान बना दिया, सिर्फ तुम्हारी वज़े से मुझे गैर का आनुनी काम करने पड़े मैं शैतान बन गया हूं जया शैतान आज तुम्हारा ही बना हूँ ये शैतान तुम्हें माफ कैसे कर सकता है उस कमीने ने तुमको मुझसे चीना और अब मेरा नेकलिस भी ले उड़ा आज मैं सबसे बदला लेने वाला हूं जया आज के बाद राजेश और तुम्हारे मा बाप सर उठा के नहीं चल सकेंगे और दुनिया तुम्हें एक की नहीं दो की पत्नी कहेगी कहां तक भागोगी जया मर गया साला आज मेरे जो भी आड़े आएगा उसका यहीं अंजाम होगा स्विधा तुम रो रही हो मैंने अभी तो ऐसा कुछ नहीं किया जिसकी वज़े से तुम्हें रोना आ रहा स्विध है रोल हाहा रोलो जी भर के रोलो तुम रो रो के ठक जाओगी और मैं आसानी से अपनी मन मानी करेंगा हाल पकरो पकरो जया पक्रोना पक्रोना पकरो जया दरोमा there ठोमा भूना जया मतरोवίας बुलो़ पंचलो आस वालोग पक्ड़ो जया, पक्ड़ो पक्ड़ो जया इने हूँ न जया रो चुकी कुंदल तुम कहां खड़े हो तुहारे सामने जान करुद्ध तुम्हारे जिन्दा नहीं चोरूँगा मेरी आखे अब हम दॉनों बराबर हैं लेकिन मेरी आखे अन्धेरे की आधि तुम्हारी आखोंको अन्धेरे का अधि होने में देर लगेगी तेल मुझे जड़ी हो जलदी क्या है आराम से आपनी है घर अपना है और तुम अपने है टौँ अंदे नागिन तुमने मुझे भी अपनी सेसा बना दिया है तुम पागल हो गए कि तुम पागल तुम हो गए थे जो मुझे अंदी और मजबूर समझते थे बस करो ये खेल बस तुम भी तो बहुत खेले हो मुझसे अब मेरी बारी है और ले जया मुझे माप कर दो मैं कुछ नहीं करूँ है तो अब इस काविली कहा रहा है यह दियासलाई क्यों जलाई मुझे कुछ नजर नहीं आ रहे है कुछ देखनी रहा है मेरी आखों में आ अब मुझे अंधेरी से डर लग रहा है तो क्या फिर अपनी चिता जला के उजला करेगा ना फेक इदर दियासलाई नहीं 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 तो मुझे जला दोगी मैं अपने घर को तो आग नहीं लगाऊंगी फेकता है यह मैं अब अब मेरे घर की चाभियां भी इस तरफ ठेक दे वरना जला दूगी पांगल पर मत करें मैं देता हूं अब तुम जाना दो अब तो तु पुलिस की गारी में ही जाएगा वो छड़ी उठा उठा वो छड़ी कौन से चड़ी जो तेरे पैनों के पास पड़ी है जल्दी कर जल्दी तो कर रहा हूं मैं लव ढाली अब क्या करूं कहाओ तो अपनी सब पर मार लू जिसमें भेजा नहीं भूस आवर आए आगे मत बढ़ अब वहीं खड़े रहकर फर्स पर छड़ी मा ज़िए अज़रा सी भी उष्यारी की तो याद रखना मेरे पास माची से हाँ हाँ आती रहेगी मेरी मा जया तुम्हारी जय हो मैं खुद को बड़े बड़ों का बाप समझता था और तुम और तुम तो मेरी मा निकली मा है जया तुम्हें अंदा समझने वाला खुद तुम बहुत होश्यारों तुम बहुत होश्यारों और हर होश्यार आदमी कभी ना कभी कहीं ना कहीं बूल कर देता है चया और तुमने भी एक भूल की है देखो फ्रिज की बत्ती तोड़ना भूल गई से कंदार जा कंदाल से कंदार नाओट से कंदार तो बहुत है यफ्र भी ट्रेस से कंदार oh my एए कोई नहीं आएगा जयक, कोई नहीं आएगा मैं जानता हूँ राजेश दिल्ली की गाड़ी से आ रहा है मैंने उसकी गाड़ी का काटा बदलवा दिया था अब वो मेरे कबजे में है मेरी मर्जी के खिलाफ वो इस घर में आहीं नहीं सकता तुम्हे राजेश को तो कुछ नहीं किया अभी तक तो कुछ नहीं किया मैं हार गए कुंदल अब मुझे में कुछ कहने की ताकत नहीं रही यही प्यार से कहो मैं हार गए कुंदल प्यार और आंसुओं का कोई रिष्टा नहीं पोच डालो यह और कुछ मुस्कुरा कि कहो कि कुंदन मैं हार गई हूँ कहो ना कहो मैं हार गई कुंदन तुम चीर के मैं हार गई कुंदन कुंदन क्लस ले सकते हो तो मैं तीक लूंगा नहीं कुंदन अभी तुमने मुझे मा कहा था अपने आपको कमिना भी तो कहा था अबोड़ मा मै तो नहीं कुंदन चला कुंदन चलता चलता बुय को न मोद सेकांदर झांदर मिस्टर राजेश मैं आपके घर से आ रहा हूं आपकी मिसेश से पता चला कि आप आखरी देन से आने वाले हो लिटा दम तोड़ रही है दो तिन बार तो आपका नाम बलबला चुकी है आप चल कर उसे देख लिजिए प्लीज ताकि आपको देखकर उसका दम आसानी से निकल робर सके स्थीलीज दलोगा धिन से दिश्चांविए आपिया आपिया दो नांचान भूंध जीए आव। लाक्त दॉट अखरुं से शेए आव तयम्नौित। हुआ हुआ हुआ! हुआ हुआ! था हुआ… ुआ हुआ cultural बजयता हुआ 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 है हुआ है करेंगा है करेंगा है पिर लाहुछ आप लिर दो जलो जल्दी करो हरी अप जया दर्वाजा खुलो जया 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 ? जया ? जया ? जया ? जया ? जया ? मैं यहाँ मेरे पास आओ मैं मैं यहां हूँ जाया उठो जाया अब रोना किस बात कर जाया तुम तु बिजयता हो हाँ जाया इंस्पेक्टर साहब मुझे आपके जीब से भागना पड़ा दरसल सुभए से मुझे इस गड़बड का अंदेशा था इंस्पेक्टर साहब जब तक आप मेरी बात का यकीन करते तब तक मेरी पतनी की जान भी जा सकती थी उस नेखलेस की बजे से जो तुम मुझे करो नेकलेश कहा है वो नेकलेश के कैमरे में था जिसका पता राजश को भी नहीं था कि मैंने उसे छुपा कर उस घड़ी में रख दिया यह बदमाश दिल्ली से नेकलेश चुरा कर फरार हो गए थे मिश्टर राजेश इन मुल्जिमों की जिन्दा या मुर्दा गिरफतारी पर सरकार की ओर से इनाम रखा गया है श्रीमती राजेश मैं आपको अपनी और सरकार की तरफ से बदा ही देता हूँ आज अपने भारतिय नारी का सर उचा कर दिया राजेश चाहे तुम लाख हिंकार करो लेकिन मैं अपनी बेटी को इससे बढ़िया नेकलेस प्रजेंट करूँगा बाजेश बेटी कर देता है बुरू झाल अजब प्राइब से लुट करोगा झाल कर दो कर दो